CUET 2024 के एस्पिरेंट्स के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट निकल के आ रही है। अपडेट है आप सभी के रिजल्ट और आंसर की को लेके। अब यहाँ पे क्या हुआ है, मेरे पीछे आप लोगों को एनडीटीवी एजुकेशन की एक न्यूज आप सभी को दिख रही है और इसमें इन्होंने क्या किया है, जो एनटीए के सोर्सेज है उनसे भी बात की है, साथ ही साथ कुछ स्टूडेंट से भी बात की जिसके अंदर स्टूडेंट का जो पॉइंट ऑफ व्यू था उसको भी जाना। हम लोग कंप्लीट इस खबर को देखने वाले हैं कि क्या क्या इसके अंदर बोला गया, कब आप लोगों की आंसर की रिलीज होगी और ऐसा क्या कारण है जिसकी वजह से ये डिले हो रहा है, उन सारे रीजन को हम लोग यहाँ पे जानने वाले हैं। तो सबसे पहले आप सभी को यहाँ पे नजर आ रहा है CUET answer key to be released in three to four days exam body sources, यानी कि जो आप लोगों की एनटीए है, एनटीए आप लोगों की एग्जाम कंडक्टिंग बॉडी है और उनके सोर्सेज से जब इन्होंने बात किया तो बात करने में पता लगा कि आप लोगों के आंसर की वो तीन से चार दिन के अंदर रिलीज कर दी जाएगी। इसके पीछे का जो रीजन इन्होंने बताया है वो ये बोला है कि यहां पे जो ये आप लोगों का जो आंसर की के अंदर जो ये डिले हो रहा है उसके पीछे का रीजन ये है, डिले का, डिले के पीछे का जो रीजन है वो इन्होंने यहां पे बता दिया है कि ये लोग चाहते हैं कि आप लोगों की जो आंसर की है उसको एरर फ्री आंसर की क्या किया जाए, रिलीज किया जाए। इन्होंने यहां पे क्लियर कट बोला गया है, देखो ये रहा, यहां पे क्या बोला गया है कि the common university entrance test provisional answer key is expected to be release in next three to four day according to sources from the National Testing Agency. ठीक है, originally schedule for June thirty, the answer key has been delayed. मतलब ओरिजिनली इन्होंने शेड्यूल को कोशिश की थी कि यार तीस तारीख तक आप लोगों की जो आंसर की है उसको रिलीज कर दिया जाए, बट ऐसा नहीं हो पाया। अब यहां पे इन्होंने क्या किया है, तीन से चार दिन और ले रहे हैं, बट इनकी कोशिश यही है कि आप सभी को एरर फ्री आंसर की प्रोवाइड किया जाए जिससे जो ऑब्जेक्शन रेज होता है ना वो बहुत कम हो पाए। ये इन्होंने यहां पे चीजें बोली हैं। तो देखो ये क्या लिखा है, the final result will be follow after addressing any objection raised by the student. अब यहां पे इन्होंने बोला कि the answer key has been delayed with the NTA aiming to release an error free version. अब यहां पे क्या हुआ है कि इस डिले की वजह से क्या हुआ है, बहुत सारे स्टूडेंट्स के अंदर प्रॉब्लम्स आ रही है। अब यहां पे क्या है कि यहां पे एक स्टूडेंट है जो है मधुलिका जोशी, उन्होंने, उनसे इन्होंने बात किया, उसके बाद में उन्होंने बोला कि हम लोग बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हैं कि भैया हमारी आंसर की नहीं आ रही है और यहाँ पे देखो एक महीने से ज़्यादा मुझे एग्जाम को दिए हो गया है, बट स्टिल हम लोगों को अभी तक प्रोविजनल आंसर की नहीं मिली है और ये बहुत ज़्यादा कंसर्निंग है, ये इन्होंने बात की। दूसरे एक स्टूडेंट और है, उनसे भी बात की और बात करने पर पता लगा, देखो ये रहा, यहां पे लिखा हुआ है miss Joshi also highlight issue the mismanagement during the exam. तो इन्होंने आप लोगों की जो बात है, जो स्टूडेंट परेशान हो रहे थे मिसमैनेजमेंट को लेके, वो भी सारी चीजें हैं वो भी यहां पे बता दी है कि भैया बहुत ज्यादा स्टूडेंट्स को परेशानियां हुई हैं। एक और बच्चा है जिससे बात की, अब यहां पे देखो ये रहा याशी सिंह है, उनसे इन्होंने बात की और उसमें भी बताया कि यहां पे इन्होंने बोला कि यार स्टूडेंट है वो बहुत ज्यादा परेशान है, जिसकी वजह से स्टूडेंट जो है यहां पर रिजल्ट नहीं आ रहा, रिजल्ट नहीं आने की वजह से वो स्टूडेंट फोर्स्ड हो रहे हैं कि यार प्राइवेट यूनिवर्सिटीज में एडमिशन ले लें। क्यों? क्योंकि सर ये देखो टाइम निकलता जा रहा है और प्राइवेट यूनिवर्सिटीज है उसके अंदर एडमिशन कंप्लीट हो जाते हैं, तो इस वजह से ये लोग यहां पे चीजों को बोल रहे हैं। It is a failure on the part of the examination body, the Belief of the student has been snacked due to the mismanagement by the exam body which has been happening over the past years. ठीक है, अब यहाँ पे इन्होंने बोला है कि यार देखो, यहाँ पे देखो और भी चीजें बताई हैं कि यार लास्ट मोमेंट पे जो स्टूडेंट को प्रॉब्लम हुई थी कि यार आप लोगों के लास्ट मोमेंट पे जो आंसर कीज है उसमें टाइम लग गया था, वो आंसर की है उसमें तो डिले चल ही रहा है, लेकिन उससे पहले क्या हुआ था कि आप लोगों का जो एडमिट कार्ड्स हैं उनमें आप लोगों का टाइम लगा, भैया लास्ट मोमेंट पे चेंज हो रहे थे, तो वो भी सारी चीजें इन्होंने बताई। अब यहाँ पे एक और चीज है जो हमारे फॉर्मर एजुकेशन जो आप लोगों का सेक्रेटरी है उनके द्वारा भी बोला गया है कि यार स्टूडेंट थोड़ा सा यहाँ पे पेशेंस रखें, यहाँ पे एनटीए को अगर टाइम लग रहा है तो वो इसलिए लग रहा है क्योंकि यहाँ पे सारी चीजें हैं उनसे एनटीए अभी क्या है कि थोड़ा सा घबराया हुआ है चीजों को लेके, तो उसको लेके उनको टाइम लग रहा है कि वो तीन चार दिन और ले रहे हैं, जिसकी वजह से वो आप लोगों का आंसर किया है उसको एरर फ्री तरीके से आप लोगों को प्रोवाइड करा पाए। तो ये सारी चीजें हैं जिसकी वजह से इसमें डिले हो रहा है। आई होप कि आप लोग समझ गए होंगे और आप लोग भी कमेंट सेक्शन के अंदर बताइएगा कि ये जो डिले हुआ है क्या ये सही है, क्योंकि देखो एरर फ्री चाहिए, एरर नहीं होनी चाहिए कि भैया बिल्कुल ही अलग ही लेवल की सारी चीजें चल रही हैं, वो यहां पे नहीं होनी चाहिए, जिस वजह से अगर दो तीन दिन ज्यादा लगता है ना वो भी चलेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। यह आप लोगों को ध्यान रखना है। साथ ही साथ मैं आप लोगों को एक और चीज बता देता हूं, अगर आप में से कोई बच्चा ऐसा है जो हमारे साथ काउंसलिंग के बैच में जुड़ना चाहता है, काउंसलिंग से रिलेटेड इश्यूज को दूर करना चाहता है और अपनी जो ड्रीम यूनिवर्सिटी है उसके अंदर जाना चाहता है, तो उसके लिए आप लोग हमारे साथ जुड़ सकते हो हमारे काउंसलिंग बैच के अंदर। तो वो आप लोगों का जिस भी ब्रांच के उस पर आप लोग चले जाइएगा, साइंस कॉमर्स आर्ट्स, यहाँ पे देखो ये रहा यूनिवर्सिटी काउंसलिंग का बैच है, इस पर आप लोग जाइएगा। जाने के बाद में बाई नाउ पे जाना है और एक कूपन कोड है वो है वाई फोर एट फाइव, इसको आप लोग जुड़ सकते हो। सिर्फ और सिर्फ सात सौ अस्सी के आसपास रुपए का आप लोगों को ये मिलने वाला है, तो जाके इसके अंदर एनरोल कर लीजिए और अपना जो प्रॉब्लम्स हैं, सोल्यूशंस हैं, सारी चीजें वो आप लोग प्राप्त कर लीजिए और अपना जो ये काउंसलिंग बैच है उसके अंदर पार्टिसिपेट कर लीजिए। आई होप कि आपके सारे डाउट्स दूर हो गए होंगे और कमेंट सेक्शन के अंदर बताइएगा। इसके अलावा आप लोग अगर कोई और डाउट है, कोई परेशानियां है तो। Thank you and bye bye to all, God bless you.